madhya pradesh में तीन दिसंबर को घोषित किए गए विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद लगातार चौथी बार बीजेपी ने प्रचंड बहुमत से सरकार बनाई। बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व ने सभी को चौंकाते हुए डॉक्टर मोहन यादव को madhya pradesh का मुख्यमंत्री बनाया, जिसके बाद प्रदेश में डॉक्टर मोहन यादव की कैबिनेट के गठन को लेकर लोगों को काफी इंतजार करना पड़ा। केंद्रीय नेतृत्व ने लंबी जद्दोजहद के बाद सोमवार को डॉक्टर मोहन यादव कैबिनेट का पहला विस्तार किया गया। इसमें अठारह कैबिनेट मंत्री, छह राज्य मंत्री, स्वतंत्र प्रभार और चार राज्य मंत्रियों को शामिल भी किया गया। चालीस साल बाद shivpuri गुना अशोकनगर से मंत्रिमंडल में कोई नहीं। madhya pradesh राज्य गठन के चालीस साल बाद ऐसी पहली बार हुआ है जब मंत्रिमंडल में shivpuri गुना अशोकनगर से किसी को भी शामिल नहीं किया जा रहा है। हालांकि दो हज़ार तेईस में हुए विधानसभा चुनाव में shivpuri गुना अशोकनगर जिले की बारह में से आठ सीटों पर बीजेपी ने जीत दर्ज की है। बात करें shivpuri जिले की तो यहां से दो हज़ार पाँच से लगातार श्रीमंत यशोधरा राजे सिंधिया मंत्री रही हैं। वहीं दो हज़ार बीस में सुरेश धाकड़ राठखेड़ा को भी राज्य मंत्री के रूप में मंत्रिमंडल में शामिल किया गया। और राजनीतिक जानकारों की माने तो इस बार मंत्रिमंडल तय करने का पूरा काम केंद्र ने अपने हाथों में ले लिया है। सारी चीजें दिल्ली से तय की गई हैं, इसलिए किसी भी तरह के गुट की नहीं चलती है। आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए पार्टी ने ये जमावट बैठाई है।